Afarewelltotheteacher.
हमारी आदरणीय teacher Mrs Shastri और क्लास फोर्थ बी के मेरे सभी मित्र, मैं आपकी क्लास कैप्टन Yogita हूँ। जैसा कि आप सभी अच्छी तरह से जानते हैं, हमने आज यह छोटा सा कार्यक्रम आयोजित किया है हमारी अति प्रिय teacher Mrs Shastri को अलविदा कहने के लिए। सबसे पहले मैं Madhu से अनुरोध करती हूँ कि वह यहाँ आकर teacher के बारे में कुछ शब्द कहें।
हमारी अति प्रिय teacher Mrs Shastri और मित्रों, मैं वास्तव में अपने भाषण को कुछ शब्दों तक सीमित करने जा रही हूँ। चार वर्षों पहले मैंने कभी सपने में भी कल्पना नहीं की थी मैं कभी इंग्लिश में भाषण दे पाऊंगी। Mrs Shastri के कारण आज मैं इंग्लिश में भाषण दे पा रही हूँ। वह एक महान teacher हैं और हमने उनकी क्लास में हर एक मिनट का आनंद लिया है। अगले वर्ष वह हमारे साथ नहीं होंगी क्योंकि हम सभी नई क्लास में जा रहे हैं, पर हम उन्हें सदैव याद रखेंगे और मुझे आशा है और पूरा विश्वास है कि teacher भी हमें याद रखेंगी। उन्होंने कहा है कि जब भी हमारा मन करे हम उनसे जाकर मिल सकते हैं, पर हम उन्हें अगले वर्ष बहुत याद करेंगे।
अब हमारे प्रेम और सम्मान के प्रतीक स्वरूप शुभ teacher को एक फूलों का गुलदस्ता और एक उपहार देगा। मैडम, हमने स्वयं ये फूलों का गुलदस्ता आपके लिए बनाया है। भले ही यह उतना सुंदर नहीं दिख रहा है, पर हम जानते हैं कि आप हमारी भावनाओं को समझेंगी। अब मैं मैडम से अनुरोध करती हूँ कि वह यहाँ आए और कुछ शब्द कहें।
गर्ल्स एंड बॉयज़, मैं वास्तव में अभिभूत हो गई हूँ। मुझे बहुत खेद है कि मुझे आप सभी को छोड़कर जाना पड़ रहा है, पर मुझे आप सभी पर गर्व है। आप सभी ने मुझे सबसे अच्छा पुरस्कार दिया है जिसकी कल्पना एक teacher करता है। जिस आत्मविश्वास के साथ आप सभी ने यह कार्यक्रम आयोजित किया है वह अद्भुत है। आप सभी ने पूरे वर्ष अन्य सभी एक्टिविटीज़ में इसी तरह अच्छा प्रदर्शन किया है। मुझे विश्वास है कि आप सभी का भविष्य उज्जवल है। मैं आप सभी को आने वाले जीवन के लिए शुभकामनाएं देती हूँ।
धन्यवाद मैडम।
हेलो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को subscribe कीजिए और इस वीडियो को अपनी सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much for watching this video.